दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel the DM of villege पर। आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है, इस वीडियो को पूरा देखें एंड तक। अगर आपके घर में, आपके रिश्तेदार में, आपके बेटे ने, आपकी बेटी ने अगर ग्रुप डी रेलवे का एग्जाम दिया है तो ये वीडियो पूरा देखना होगा एंड तक, और वीडियो को शेयर करना है फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ताकि आपके यार दोस्तों तक पहुंच जाए। और दोस्तों इससे पहले गुजारिश है आपसे, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल का आइकन जरूर दबा दें ताकि आप देख सकें हमारी वीडियो सबसे पहले। हम आपको बताएंगे रेलवे ग्रुप डी के बारे में पूरी जानकारी देंगे, कितने परसेंट नंबर लाने पर आपका हो जाएगा सिलेक्शन, कितनी दौड़ होगी, कब रिजल्ट आएगा, कैसे क्या करना है, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी आज की वीडियो में। तो दोस्तों आपसे गुजारिश है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। बेल का आइकन जरूर दबा देना ताकि आप देख सकें हमारी वीडियो सबसे पहले। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और चलते हैं। जी हाँ, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। देखिए ये कोई फेक खबर नहीं है, 15 जनवरी जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई देता होगा आज की अपडेट है। विभिन्न क्षेत्रों के लिए प्रत्येक क्षेत्र का अपना कट ऑफ है, ठीक है। विभिन्न क्षेत्रों के लिए आरआरबी ग्रुप डी की तरफ से है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई देता होगा आरआरबी ग्रुप डी आंसर कुंजी के बारे में पूरी जानकारी मैं दूंगा, वीडियो का एंड तक जरूर देखें। विभिन्न क्षेत्रों के लिए प्रत्येक क्षेत्र का अपना कट ऑफ है। नीचे नीचे श्रेणी के अनुसार कट ऑफ दिया गया है। सामान्य श्रेणी के लिए चालीस फीसदी, ओबीसी और एससी के लिए तीस प्रतिशत। अगर आपके सौ में से चालीस नंबर आ गए हैं और आप सामान्य श्रेणी के हैं और आप ओबीसी और एससी के हैं तो आपके तीस सौ में से तीस नंबर आ गए हैं तो समझ लीजिए आपका नंबर पक्का आ जाएगा। पूरी जानकारी दे दूंगा मैं, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और एस एस टी के लिए पच्चीस प्रतिशत अंक, पीडब्ल्यू उम्मीदवारों के लिए दो प्रतिशत की छूट दी जाएगी। बहुत सरल एग्जाम हो गया है, बहुत ही ज़्यादा परसेंटेज नहीं है। चालीस ओबीसी के लिए, एससी और ओबीसी जनरल के लिए चालीस परसेंट, ओबीसी और एससी के लिए तीस परसेंट और एसटी के लिए पच्चीस परसेंट नंबर लाना जरूरी है। और आपका इतना नंबर आ गया तो आपको दूसरी लिस्ट में यानी कि दूसरे एग्जाम में आपको शामिल कर लिया जाएगा। देखते हैं दूसरा चरण कैसा होगा। ग्रुप डी के पहले चरण की कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा में पास होने वाले उम्मीदवार को दूसरे चरण की शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने का मौका मिलेगा। आपको बता दें कि ग्रुप डी के बासठ हजार नौ सौ सात पदों पर भर्ती परीक्षा सत्रह नवंबर से शुरू होकर सत्रह दिसंबर तक चली थी। ग्रुप डी की परीक्षा देश भर के चालीस केंद्रों पर हुई थी। ग्रुप डी के पदों पर एक करोड़ नवासी लाख उम्मीदवारों ने आवेदन किया था। अगर आप जनरल के हैं तो चालीस परसेंट, ओबीसी एस सी के हैं तो तीस परसेंट, एस टी के हैं तो पच्चीस परसेंट नंबर अगर आपके आ गए तो आप दूसरे चरण की तैयारी पूरी कर दें। रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा मैं पूरी जानकारी दूंगा आज के वीडियो में।
वीडियो को पूरा देखें एंड तक, चैनल को सब्सक्राइब करें। तिरसठ हजार पदों के लिए इतने उम्मीदवार ने किया था आए दिया था एग्जाम। तिरसठ हजार पदों के लिए इतने उम्मीदवारों ने दिया था एग्जाम, कितने नहीं दिया था मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। इन सभी उम्मीदवारों को तीन महीने तक देश के विभिन्न केंद्रों पर चली ग्रुप डी की बीसी सीबीटी परीक्षा का रिजल्ट जारी होने का इंतजार है। आंसर की जारी हो गई है। आज चौदह जनवरी से उन्नीस जनवरी तक इसमें आपत्ति दर्ज कराई जा सकती है। कैंडिडेट को समय दिया गया है। ठीक है, और देखते हैं वीडियो में, वीडियो को पूरा जरूर देखें। जल्द जारी होगा, जल्द जारी होगा आरआरबी ग्रुप डी का रिजल्ट। ठीक है, उत्तर कुंजी जारी होने के पंद्रह दिन के बाद रिजल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा। पीईटी का परीक्षा का शेड्यूल्ड रिजल्ट के बाद जारी होगा। उम्मीदवार किसी प्रश्न के उत्तर को लेकर आपत्ति भी दर्ज करा सकेंगे। इसके लिए सात दिन का समय दिया गया है। अगर आपको कोई आपत्ति है तो आप दर्ज करा सकते हैं। इन कैंडिडेट को नहीं होगा फीस का रिफंड। किनको नहीं होगा फीस का रिफंड आपको हम पूरी वीडियो में बताएंगे, जानकारी पूरी देंगे। कैंडिडेट द्वारा दर्ज की गई आपत्ति सही निकली तो उन्हें यह फीस रिफंड कर दी जाएगी। वहीं यदि इसे खारिज कर दिया जाता है तो रिफंड नहीं मिलेगा। आरआरबी तिरसठ हज़ार पदों पर रिक्रूटमेंट दिया गया था। कहीं वहीं एक करोड़ नब्बे लाख उम्मीदवारों को परीक्षा के लिए आवेदन किया गया था। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं। ये मिलान करने का आसान तरीका है, आपको आसान तरीका दिया। देखिए, एक बहुत बड़ी खबर निकल के आई है, आज हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दे रहे हैं। इस तारीख को आएगा रिजल्ट, यानी ग्रुप डी का रिजल्ट किस तारीख को आएगा आपको मैं बताऊंगा। आरआरबी ग्रुप डी का रिजल्ट तेरह फरवरी को आएगा। रिजल्ट जारी होने के बाद इसे आरआरबी के आधिकारिक वेबसाइट पर देखा जा सकता है। तेरह फरवरी को आएगा रिजल्ट। और ये वीडियो कैसी लगी है, जानकारी कैसी लगी आपके नए, आपने अगर ग्रुप डी का एग्जाम दिया है, आपके यार दोस्तों ने, रिश्तेदार ने, बेटा ने, बेटी ने, किसी ने भी सगे संबंधी ने ग्रुप डी का रिजल्ट दिया है तो इस वीडियो को इतना शेयर करो ताकि उस तक ये वीडियो पहुंच जाए, उस तक ये जानकारी पहुंच जाए। दोस्तों, आपने हमें कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपसे गुजारिश है, आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप देख सकें नई से नई जानकारी, सरकारी योजनाओं के बारे में, सरकारी नौकरी के बारे में सब कुछ जानकारी आपको दी जाएगी नई से नई। तो दोस्तों, आपने हमें कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, और तेरह फरवरी को आएगा ग्रुप डी का रिजल्ट। धन्यवाद।